Hello everyone, welcome to all of you. This is Anju Maurya और आज आपको एक बेहतरीन टॉपिक समझाने वाले हैं जिनका नाम है INFLAMMATION. देखिए ये जो INFLAMMATION है, ठीक है, INFLAMMATION आप इनको लिख लीजिएगा। एक्चुअली ये एक इन्नेट जो है INFLAMMATION, INFLAMMATION होता क्या है और उसके इवेंट क्या-क्या हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि INFLAMMATION हमारी बॉडी का एक प्रोटेक्टिव डिवाइस होता है, ठीक है। प्रोटेक्टिव डिवाइस का मतलब कहीं भी INFLAMMATION हो रहा है, इसका मतलब वहां पे बॉडी के कुछ डैमेज पार्ट को या तो रिमूव किया जा रहा है या तो हीलिंग हो रही है एक तरीके से, या माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल किया जा रहा है, ठीक है। INFLAMMATION के बारे में आपको बता दें, किसी भी टर्म का सफिक्स अगर आइटिस है तो समझिए कि वो उस चीज का INFLAMMATION डिनोट करता है। जैसे हेपेटाइटिस, लीवर का INFLAMMATION, नेफ्राइटिस, किडनी का INFLAMMATION, आर्थराइटिस, जॉइंट का INFLAMMATION. तो इस तरीके से अगर कहीं भी टर्म आइटिस सफिक्स है तो वो INFLAMMATION को डिनोट करता है। INFLAMMATION characterized by following features, चार फीचर से कैरेक्टराइज है। REDNESS, जिस जगह पे INFLAMMATION हो रहा है वहां REDNESS होगी जिसको रूबर कहते हैं, स्वेलिंग होगी जिसको ट्यूमर कहते हैं, हीट जनरेट होगा वहां पे जिसको कैलर कहते हैं, पेन होगा डोलर कहते हैं, लॉस ऑफ फंक्शन होगा जिसको लीजा के नाम से भी जानते हैं। INFLAMMATION का जो फंक्शन है to remove or destroy the infected या damaged cell from body. INFLAMMATION to remove और destroy the infected या damage cell from the body, and it is characterized by following features: redness, heat, swelling, pain and loss of function. अब इसको हम थोड़ा सा आपको डिस्क्राइब करते हैं, ध्यान से देखना। इसके इवेंट हमने यहाँ पे लिखे हुए, INFLAMMATION के event: migration, vasodilation, rolling and adhesion, diapedesis and extravasation, chemotaxism, degradation और INFLAMMATION. चार इतने सारे स्टेप है। जैसे समझिए हम आपको बहुत अच्छे से इसको समझा सकते हैं। जैसे सपोज करो कि आप कहीं जा रहे हो और आप गिर गए, अब आपकी बॉडी में कहीं भी चोट लग गई, सपोज घुटने पे चोट लग गई।
अब घुटने पे चोट लगी तो वहाँ की टिश्यूज डैमेज हुई होंगी, टिश्यू डैमेज हुआ तो कुछ ब्लड वेसल्स भी वहाँ पे माइग्रेट हो जाती हैं और आप कह सकते हो कि खून भी बहता है, ब्लड वेसल्स को ल-, ल-, को डैमेज होता है तो खून बहने लग जाता है। अब जो टिश्यू डैमेज हुई तो उस टिश्यू को वहाँ से हटाना है और हो सकता है उस डैमेज टिश्यू के साथ कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी हमारी बॉडी में आ गए हों। तो हमें ये तो दिखता है कि हमें चोट लग गई, वहाँ पे स्वेलिंग हो गई, वहाँ पे REDNESS हो गया, हीट जनरेट हो रहा है, हीट जैसा लगेगा, पेन हो रहा है और वो ऑर्गन का, काम नहीं कर रहा है कुछ देर के लिए, लॉस ऑफ फंक्शन भी हो जा रहा है। तो ये पांच चीज हम महसूस करते हैं ना वहां पे, तो हमें लगता है कि ये पांच चीज हम वहां पे आराम से महसूस कर सकते हैं। क्या? REDNESS, स्वेलिंग, हीट, पेन और लॉस ऑफ फंक्शन। ये एक्चुअली है क्या? इन सब के पीछे हमारी बॉडी एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म परफॉर्म कर रही है जिसका नाम है INFLAMMATION. और ये INFLAMMATION उस डैमेज टिश्यू को वहां से हटाने का एक प्रोसेस है या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म को वहां से रिमूव करने का प्रोसेस है। तो सबसे पहले जब चोट लगी तो टिश्यू डैमेज हुआ, ब्लड वेसल्स वहां से माइग्रेट हुई, ठीक है, MIGRATION हुआ। फिर ब्लड वेसल थोड़ा डायलेट होने का, डायलेट होंगी, डायलेट, ठीक, ब्लड फ्लो बढ़ जाएगा, ब्लड वेसल डायलेट हो जाएंगी। अब ब्लड वेसल डायलेट होंगी तो ब्लड की जो मेम्ब्रेन होगी उसकी परमिएबिलिटी बढ़ जाएगी। मेम्ब्रेन की परमिएबिलिटी बढ़ेगी ताकि मेम्ब्रेन, जैसे भाई कोई मेम्ब्रेन पत, कोई ट्यूब पतला है उसको आपने बढ़ा दिया तो उस, वो परमिएबल ज्यादा हो जाएगा ना। परमिएबिलिटी इसलिए बढ़ाया जाता है क्योंकि वहां से डब्ल्यूबीसी को निकालना होता है कैपिलरी से। VASODILATION हुआ, फिर ROLLING AND ADHESION. तो क्या हुआ कि डब्ल्यूबीसीज यहाँ से रोल करते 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 उस डैमेज टिश्यू के पास आके चिपक जाते हैं, ठीक है, यहाँ पे आके या माइक्रो ऑर्गेनिज्म जहाँ होगा उससे चिपक जाएंगे, ROLLING AND ADHESION. उसके बाद diapedesisis या एक्स्ट्रावेसेशन होगा, इन डब्ल्यूबीसीज कैपिलरीज से बाहर निकल जाएंगे। देखो यहाँ से बाहर बाहर निकलने की प्रोसेस को ही diapedesisis या एक्स्ट्रावेसेशन के नाम से जाना जाता है। जब डब्ल्यूबीसी यहाँ से बाहर निकल जाएंगे तो अब क्या होगा, CHEMOTAXISM। डब्ल्यूबीसीज जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो कुछ केमिकल रिलीज कर रहे हैं या फिर जो डैमेज टिश्यू है यहाँ वहां से कुछ केमिकल रिलीज हुआ है, तो उन केमिकल की तरफ डब्ल्यूबीसी अट्रैक्ट होंगे, तो इसको हम कहते हैं CHEMOTAXISM। फिर डब्ल्यूबीसीज अपना कुछ केमिकल रिलीज करके उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म या डैमेज टिश्यू को डिग्रेड कर देंगे, तो DEGRADATION, ठीक। और फिर उस जगह पे हमें INFLAMMATION, मतलब अब देखो डब्ल्यूबीसी क्या है, उस जगह को घेर लिया, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को जब घेर लिया तो स्वेलिंग तो हो जाएगी। डब्ल्यूबीसी क्या करते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को या डैमेज टिश्यू को सराउंड कर लेते हैं, तो सराउंड करेंगे तो स्वेलिंग होगी, स्वेलिंग मतलब ट्यूमर। फिर परमिएबिलिटी बढ़ी है, ब्लड वेसल की परमिएबिलिटी बढ़ी, ब्लड फ्लो बढ़ा है तो वहां REDNESS भी दिखेगा।
फिर उसके बाद जब ब्लड फ्लो बढ़ गया तो टेम्परेचर तो बढ़ेगा ना, वहां पे हीट भी समझ में आएगा। फिर वहां पे नर्व्स कुछ डैमेज हुई है तो पेन भी समझ में आएगा और लॉस ऑफ फंक्शन भी समझ में आएगा। तो स्वेलिंग, REDNESS, टेम्परेचर, पेन और लॉस ऑफ फंक्शन, यही है INFLAMMATION. और इसके पीछे क्या था? इसके पीछे का आपको पता है मकसद, हमारे डैमेज टिश्यू को रिमूव करना या माइक्रो ऑर्गेनिज्म को डिग्रेड करना, ये है INFLAMMATION. ओके, चलिए आज के वीडियो में हमने INFLAMMATION और उसके इवेंट के बारे में आपको डिस्कस किया। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं किसी बेहतरीन टॉपिक के साथ, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट सभी को, बाय बाय। आप हमारे किसी भी कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो हमारे हेल्पलाइन नंबर पर बात करके आ, सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। Okay, bye.